Hello guys, this is Rahul taking you to micro classes new video. ये वीडियो लेसन प्लान्स के ऊपर होने वाली है। BEd में आपको काफ़ी सारे लेसन प्लान बनाने होते हैं, जिनमें से जब भी आप टीचिंग करेंगे सबसे पहले जो लेसन प्लान आप बनाएंगे वे होते हैं Micro Teaching के लेसन प्लान्स। जो पूरा आपका एक बड़ा लेसन प्लान होता है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है Micro Teaching में। Micro Teaching में टोटल तेरह चौदह स्किल्स होती हैं, उन स्किल्स के ऊपर आपको लेसन प्लान बनाने होते हैं। ये लेसन प्लान जो है इंट्रोडक्शन स्किल के ऊपर होने वाला है, अर्थात आप जब पढ़ाने जाएंगे तब आप अपने पाठ की शुरुआत कैसे करेंगे, इसमें आपको अपने टीचिंग की शुरुआत या फिर जो चैप्टर आप पढ़ाएंगे उस चैप्टर की शुरुआत करनी सिखाई जाती है। ये इंग्लिश का लेसन प्लान है, हमने सेवन्थ क्लास का द गंगा टॉपिक लिया है। सबसे पहले आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होती हैं, ये आपके कॉलेज में बता दी जाती है, नहीं तो आप देख सकते हैं सिंपल डिटेल्स होती हैं ये। उसके बाद आपको टीचिंग एड लिखना होता है, आपने क्या टीचिंग एड यूज किया है इस लेसन प्लान में। टीचिंग एड यूज करना मैंडेटरी होता है। यहाँ पर लाइव ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, अर्थात इस लेसन प्लान में वास्तविक पदार्थ यूज किया गया है, रियल ऑब्जेक्ट। पूर्व ज्ञान में आप कुछ भी लिख सकते हैं। Children have a little knowledge about the Ganga, बच्चे गंगा के विषय में थोड़ी जानकारी रखते हैं, क्योंकि अगर उन्हें गंगा के विषय में पूरी जानकारी है तो आप क्या पढ़ाएंगे उन्हें, थोड़ी जानकारी है तभी तो आप पढ़ाएंगे। अब आप अपने चैप्टर की शुरुआत कैसे करेंगे इसमें आपको यह बताया जाएगा। लेसन प्लान आपका तीन भाग में बटा होता है। सबसे पहले तो जो प्यूपिल टीचर एक्टिविटी होती है, जो आप जो एक्टिविटी करेंगे पढ़ाते समय। दूसरे नंबर पर होता है छात्र क्रिया, जो रेस्पॉन्स बच्चे देंगे वो आप यहाँ पर लिखेंगे। थर्ड पॉइंट होता है आपका शिक्षण सहायक सामग्री या फिर आपका टीचिंग मेथड्स, आपने कौन से मेथड का यूज किया है या फिर क्या टीचिंग एड का यूज किया है, आपको ये लिखना होता है। यहाँ पर आप अपनी एक्टिविटी लिखेंगे, यहाँ पर बच्चों की, यहाँ पर जो आपने एड यूज की है। हम इंट्रोडक्शन स्किल कर रहे हैं, हमने हेडिंग डाल दी introduction. The pupil teacher will ask few questions to relate pupils previous knowledge to new knowledge, अर्थात जो छात्र अध्यापक है वह बच्चों से ये प्रश्न पूछेगा उनके पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़ने के लिए। पूर्व ज्ञान अर्थात जो वे जानते हैं, नवीन ज्ञान अर्थात हमारे चैप्टर का नाम। बच्चे क्या करेंगे, वे आंसर देंगे, और हमारा मेथड कौन सा हो गया, क्वेश्चन आंसर मेथड, क्योंकि हम प्रश्न पूछ रहे हैं। अब इसमें एक बात ध्यान रखनी होती है आपको, सबसे पहले जो भी आप प्रश्न पूछते हैं उसका आंसर जो भी बच्चे करें उस आंसर से आपको दूसरा प्रश्न बनाना होता है। जैसे यहाँ पर ग्लास है, हमने प्रश्न में ग्लास ले लिया, यहाँ पे वाटर है, हमने यहाँ पे वाटर ले लिया, मतलब बच्चों के आंसर से आपको प्रश्न बनाना होता है जिग जैग तरीके से।
टीचर पहले ही अपने हाथ में एक गिलास लेके आएगा जिसमें पानी भरा होगा, कांच का गिलास होगा जिसमें बच्चों को पानी दिख रहा होगा कि पानी भरा हुआ है। उसके बाद प्यूपिल टीचर बच्चों से पूछेगा what is in my hand, मेरे हाथ में क्या है? बच्चे कहेंगे गिलास है, ठीक है। उसके बाद प्यूपिल टीचर पूछेगा what do you see in this glass, कि आपको गिलास में क्या नजर आ रहा है? बच्चे कहेंगे पानी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेगा teacher what are the main sources of water on earth, अर्थात धरती पर हमें पानी प्राप्त करने के कौन-कौन से सोर्सेज हैं, कहाँ-कहाँ से हमें पानी मिल सकता है धरती से। अब बच्चे बताएंगे नदियाँ, ओशियन, झीलें, हैंडपंप, जो भी मैं बताएंगे। रिवर जैसे ही आपका आ जाए आप कहना which is the most sacred river in India या ऑफ इंडिया, भारत की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? बच्चे कटाक देसी आंसर देंगे द गंगा। उसके बाद आपका प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन आ जाता है, अर्थात इस क्वेश्चन का बच्चे आंसर नहीं दे पाएंगे। Where does the Ganga start its journey from, Ganga की शुरुआत कहाँ से होती है? अब बच्चे इसका कोई आंसर नहीं दे पाएंगे। Students will not give any answer, हम ये लिख सकते हैं। जब बच्चे आंसर नहीं दे पाए आप बच्चों को कह सकते हैं कि आज हम इसी बिंदु के विषय में पढ़ेंगे। हम कह सकते हैं students today we will study about the prose lesson the Ganga, अर्थात आज हम प्रोज लेसन के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है द गंगा। उनकी प्रीवियस नॉलेज क्या थी, वे गिलास के बारे में जानते थे। अब न्यू नॉलेज क्या हो गई, हम गंगा पढ़ेंगे, हमने इन दोनों को जोड़ दिया। आप ग्लास का फोटो लगा सकते हैं, ये आपका एक पूरा लेसन प्लान हो जाता है। मेरी जो BEd की डेली रेगुलर क्लासेस चल रही हैं, Micro Teaching के लेसन प्लान के बारे में मैं आपको उनमें भी बताऊंगा कैसे लिखना होता है, कितनी स्किल्स होती हैं। इसके अलावा Micro Teaching में आपको पढ़ाना कैसे है। ये लेसन प्लान अगर आप पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, आप उस लिंक पर क्लिक कर टेलीग्राम चैनल से ये लेसन प्लान डाउनलोड कर सकते हैं। BEd की रेगुलर क्लासेस लेने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.